हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Hypertension या फिर High Blood Pressure के बारे में। तो बेसिकली जो High Blood Pressure या फिर Hypertension है कोई डिसीज नहीं है, ये एक लॉन्ग टर्म मेडिकल कंडीशन है, एक क्रोनिक मेडिकल कंडीशन है जिसमें जो ब्लड का प्रेशर है वो हाई हो जाता है नॉर्मल से। और बेसिकली इसमें होता क्या है, जो ब्लड है आर्टेरी के वाल्स पे ज़्यादा प्रेशर डालता है as compare to normal condition. तो अब हम लोग को जानना चाहिए कि भाई जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर है वो कितना होता है। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है एक अडल्ट में 120 सिस्टोलिक प्रेशर होता है और 80 डायस्टोलिक प्रेशर होता है नॉर्मल कंडीशन में। अब जब ब्लड प्रेशर की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं अपना ब्लड प्रेशर मेजर करके आप लोग को दिखा देता हूं कि भाई एक्चुअली में मेरा कितना आ रहा है ब्लड प्रेशर। उसके बाद फिर हम लोग फर्दर डिस्कशन करेंगे। मीन वाले इस प्रोसेस से आपको ये भी पता चल जाएगा कि ब्लड प्रेशर मेजर कैसे करते हैं। एक मेरे पास बीपी का इंस्ट्रूमेंट है, सिंपल सा हैंडी इंस्ट्रूमेंट है, ये आपको अमेजन वगैरह में मिल जाएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। थाउजेंड रुपीज़ के आसपास आता है, तो इससे आप अपने घर में ही अपना ब्लड प्रेशर मेजर कर सकते हैं। तो इसमें क्या करना है आपको, ये जो होता है इसको इस तरीके से रख लेना है आपको लेफ्ट हैंड में और इसको ऐसे टाइट कर देना है। और इसमें देखना है कि एकदम बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है, इसमें एक उंगली ऐसे इस तरीके से घुस जाना चाहिए। तो इसका मतलब यह है कि ये नॉर्मल पोजीशन में है। अब इसमें हमें ये जो है बटन इसको स्टार्ट कर देना है और बाकी का काम इंस्ट्रूमेंट अपने आप कर देगा। आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ये अपने आप प्रेशर जनरेट कर रहा है, इसमें हवा भर रहा है। तो ये प्रोसेस अपने आप कंप्लीट हो गया। अब आपको रीडिंग दिख गया होगा कि भाई मेरा ब्लड प्रेशर कितना है, तो मैं भी तो अपना देखूं कि कितना आ रहा है। 129/80 आ रहा है, मतलब ठीक है, कोई एज सच प्रॉब्लम नहीं है। Because मैं बोल रहा था तो थोड़ा सा बीपी उस कंडीशन में हाई हो जाता है। तो इस तरीके से हम अपना ब्लड प्रेशर मेजर कर सकते हैं। और हम लोग अब फर्दर डिस्कशन करते हैं, ये जुगाड़ था। तो आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि भाई जो ब्लड प्रेशर है या फिर Hypertension है उसका सिम्टम्स क्या होता है। तो सबसे पहला चीज़ है यूजुअली नो सिम्टम्स। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि जो Hypertension है किसी तरीके का डिसीज नहीं है, एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें ब्लड का जो प्रेशर है वो हाई हो जाता है और ये किसी भी तरीके का बीमारी नहीं है, एक मेडिकल कंडीशन है, just a medical condition. But ये लॉन्ग टर्म में रहता है तो बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। और इसको देखा जाए तो सिम्टम्स इसके आपको अपीयर नहीं होंगे, तो इसलिए आपको ये सजेस्ट किया जाता है कि आप साल में कम से कम एक बार अपना ब्लड प्रेशर वगैरह चेक कराते रहें, ताकि आपको High BP या फिर लो बीपी हो तो वो आपको पता चल सके।
अदरवाइज आपको ये कोई सिम्टम ही नहीं देगा और अल्टीमेटली जब आपको सिम्टम देगा तब वो बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन पहुंच चुका होगा। Next, in critical condition high blood pressure may have, मतलब क्रिटिकल कंडीशन में High BP का जो सिम्टम्स होता है क्या क्या होता है? हेडेक हो सकता है, तो हेडेक तो नॉर्मली भी होता है, पता नहीं चलेगा कि High BP कारण है कि किसका कारण है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ भी हो सकता है, मतलब सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। उसके अलावा आपको नोज ब्लीड्स हो सकता है, मतलब नाक से खून बह सकता है। तो ये सारे सिम्टम्स ऐसे हैं जो Hypertension में तभी अपीयर होते हैं जब Hypertension एकदम क्रिटिकल कंडीशन में पहुंच जाता है। तो आपको इससे बचने का एक ही उपाय है कि आप रेगुलर इंटरवल में, मतलब कम से कम साल में एक आध बार तो अपना ब्लड प्रेशर वगैरह चेक करा लें कि कहीं बहुत ज़्यादा हाई तो नहीं है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं कॉज ऑफ Hypertension. तो बेसिकली Hypertension का दो टाइप होता है। पहला होता है प्राइमरी Hypertension. तो प्राइमरी Hypertension का कारण का हम लोग बात करेंगे तो इसका no identifiable cause of high BP, मतलब ये बहुत सारे कारणों से हो सकता है, इसका कोई स्पेसिफिक कारण नहीं है, बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं। इसके साथ साथ develop gradually over many years, मतलब ये जो High BP है धीरे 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 करके बहुत साल तक वो ग्रेजुअली डेवलप होता है, इकट्ठे आपको अपीयर नहीं होता है, धीरे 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 करके बढ़ते जाता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा। नेक्स्ट होता है it may be due to, ये सारे कारण हो सकते हैं प्राइमरी Hypertension के, जैसे कि स्मोकिंग हो गया, ओबेसिटी है, डायबिटीज है, ओल्डर एज है किसी का, हाई सॉल्ट इंटेक है, एक्सेस अल्कोहल कंजप्शन है, स्ट्रेस है, सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है, ये सारे कारण हो सकते हैं प्राइमरी Hypertension के। बट ऐसा नहीं कि इन्हीं के कारण होगा, इसके अलावा भी और मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं जिससे आपको प्राइमरी Hypertension हो सकता है, ठीक है। और ये स्ट्रेस वगैरह के कारण यदि आपको प्राइमरी Hypertension हुआ है, वो स्ट्रेस आपका रिलीज हो जाता है तो ऑटोमेटिकली वो जो Hypertension है या फिर High BP है वो रिड्यूस हो जाता है और वो ठीक हो जाता है। नेक्स्ट इसमें होता है सेकेंडरी Hypertension. तो सेकेंडरी Hypertension ऐसा कंडीशन है जो किसी डिसीज वगैरह की वजह से अपीयर होता है और ये सडन आता है, मतलब अचानक से आपको पता लगेगा कि आपका बीपी बढ़ गया है। तो ये कौन कौन से कंडीशन हो सकते हैं? ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, मतलब किसी किसी को ऐसा प्रॉब्लम होता है कि सोते रहते हैं तो उसमें फिर अचानक से उनकी सांस रुक जाती है, फिर चलने लगती है, तो उस कंडीशन में High BP आ सकता है। किडनी डिसीज है तो वहां पर भी High BP हो सकता है। एड्रिनल ग्लैंड में यदि ट्यूमर वगैरह हो गया तो वहां पर भी High BP होने के चांसेस रहते हैं। थायराइड का प्रॉब्लम है तो वहां पर भी Hypertension हो जाता है। Certain defects you are born with, मतलब बर्थ टाइम से ही कुछ डिफेक्ट रहता है, तो उस कंडीशन में भी उस पर्टिकुलर पर्सन को Hypertension की प्रॉब्लम आ सकती है। नेक्स्ट होता है सर्टेन मेडिकेशंस, मतलब कुछ मेडिसिन्स वगैरह की वजह से भी Hypertension हो सकता है। इसके अलावा illegal drugs such as cocaine, मतलब कोकेन, एम्फेटामिन, ये सारे ऐसे ड्रग हैं जिनकी वजह से Hypertension हो सकता है। ये जो ड्रग्स है ये इलीगल होते हैं, इनको नहीं लेना होता है।
ठीक है, तो ये सारे कारण होते हैं Hypertension के। अब इसी में फर्दर हम लोग डिस्कशन करेंगे कॉम्प्लिकेशन ड्यू टू Hypertension. तो Hypertension के कारण क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। पहला आता है हार्ट अटैक। हार्ट अटैक क्या होता है, मतलब हमारे जो हार्ट के मसल होते हैं वहां पर कुछ कुछ जगह पर जो ब्लड का सप्लाई हो प्रॉपर नहीं हो पाता है तो हमें हार्ट अटैक आ जाता है। मतलब जो हमारा हार्ट है थोड़ा सा हल्का से झटका दे देता है, ठीक है। उसके बाद आता है स्ट्रोक, मतलब आपके जो ब्रेन के सेल्स है उसको प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाता है तो वो होता है स्ट्रोक। नेक्स्ट होता है एन्यूरिज्म। तो Hypertension के कारण एन्यूरिज्म भी हो जाता है। ये कौन सा कंडीशन है, जो ब्लड वेसल्स है वो क्या हो जाते हैं, उसमें बल्जिंग हो जाती है, मतलब वो थोड़ा सा फैल जाते हैं और नसें दिखने लगती हैं, तो ये भी Hypertension के कारण हो सकता है। इसमें नेक्स्ट कंडीशन आपको हो सकता है हार्ट फेलियर, मतलब जो आपका हार्ट है वो फेल हो सकता है बिकॉज यदि आपका ब्लड प्रेशर हाई जा रहा है, मतलब हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ रहा है, ज़्यादा पंप करना पड़ रहा है, तो आपके जो हार्ट के मसल है वो रिजिड हो जाते हैं, वो हार्ड हो जाते हैं और अल्टीमेटली आपका हार्ट एक कंडीशन में आकर के फेल हो जाता है। उसके बाद फिर जो पर्सन है उसकी डेथ भी हो जाती है। नेक्स्ट होता है weakened and narrowed blood vessel in kidneys. तो किडनी में जो ब्लड वेसल है वो वीक हो जाते हैं और नैरो हो जाते हैं, तो वहां पर प्रॉपरली जो ब्लड का सप्लाई है ठीक से नहीं जा पाता है, तो ये भी Hypertension का एक कॉन्सिक्वेंसेस है या फिर कॉम्प्लिकेशन है। नेक्स्ट होता है मेटाबॉलिक सिंड्रोम, जैसे कि डायबिटीज वगैरह हो जाता है बहुत लोगों को। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं that is trouble with memory और अंडरस्टैंडिंग। मतलब Hypertension बहुत ज़्यादा क्रोनिक कंडीशन में बहुत लंबे समय तक चल रहा है तो उस पर्टिकुलर पर्सन का जो मेमोरी है ठीक से काम नहीं करता है, भूल जाता है, उसको डिमेंशिया वगैरह हो जाता है। तो ये हो गया कॉम्प्लिकेशन। अब हम लोग बात करते हैं ट्रीटमेंट का। तो Hypertension का ट्रीटमेंट क्या है, तो पहले तो चेंजिंग your life style, मतलब Hypertension को परमानेंटली आप ठीक करना चाहते हैं या फिर मतलब ठीक क्या, Hypertension तो एक कंडीशन है ना, मेडिकल कंडीशन है, वो बीमारी तो है नहीं, तो उसको रिड्यूस करना है, नॉर्मल पोजीशन में लाना है, तो क्या करना पड़ेगा, आपका जो लाइफ स्टाइल है उसको चेंज करना पड़ेगा, सही से आपको एक्सरसाइज वगैरह करना पड़ेगा, फूड वगैरह ठीक से खाना पड़ेगा, आप जितना एनर्जी इंटेक कर रहे हो उतना आपको बर्न आउट करना पड़ेगा, अदरवाइज ओबेसिटी वगैरह आएगा और Hypertension होगा। इसमें क्या क्या आता है आपका, eating a heart healthy diet with less salt, मतलब हेल्दी डाइट आपको खाना है जिसमें कम नमक हो। Getting regular physical activity, physical activity आपकी रेगुलर होनी चाहिए। मेंटेनिंग अ हेल्दी वेट, आपका जो वेट है वो हेल्दी होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ओबेस नहीं होना चाहिए आपको। Limiting the amount of alcohol, यदि आप अल्कोहल पीते हैं तो आपको लिमिट में पीना है, बहुत ज़्यादा अल्कोहल नहीं पीना है। अब हम लोग बात करते हैं मेडिकेशंस का। तो जो भी मेडिकेशंस है वो आपको फिजिशियन के कंसल्टेशन के बाद ही लेना है, सेल्फ मेडिकेशन कतई नहीं करनी है, बिल्कुल भी नहीं करनी है, बिकॉज जो High BP का मेडिसिन है वो लंबे समय तक चलता है, ठीक है, तो उसका क्रोनिक प्रॉब्लम आ सकता है, तो इसलिए डॉक्टर की सलाह से ये मेडिसिन लेना चाहिए। इसमें जो फर्स्ट कैटेगरी है दैट इज डायूरेटिक्स, इसमें जो डॉक्टर्स देते हैं क्लोरथैलिडोन देते हैं, हाइड्रोक्लोरोथायाजाइड देते हैं। इसमें नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ ड्रग है एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स, इसमें आपका लिसिनोप्रिल आ जाता है, बेनाजेप्रिल आ जाता है, कैप्टोप्रिल आता है। फिर आता है आपका A R B S, angiotensin two receptor blockers, जिसमें आता है आपका टेलमिसर्टन, कंडेंसर्टन, लोसर्टन, ये सारे होते हैं। नेक्स्ट आता है कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स, इसमें आपको एम्लोडिपिन वगैरह दिया जाता है। और इसमें नेक्स्ट आता है बीटा ब्लॉकर, जिसमें एसीब्यूटोलॉल, एटेनोलॉल या फिर कोई और दूसरे बीटा ब्लॉकर्स वगैरह दिए जाते हैं ताकि आपका जो ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल कंडीशन में रहे। तो भाई Hypertension को हमें केयरफुली देखना पड़ेगा, because Hypertension से बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकते हैं। तो आपको High BP से बचना चाहिए और उसके लिए जो भी हर संभव उपाय है वो करना चाहिए और हमें हेल्दी रहना चाहिए। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you so much.